जब भारत में आईपीएल का मैच शुरू होता है तो क्रिकेट का मुकाम अलग ही लेवल पर होता है। हर जगह भारत के सिवा पूरे विश्व में क्रिकेट की खबरों में आईपीएल ही छाया रहता है। आईपीएल क्रिकेट मंच का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर पूरी दुनिया के क्रिकेटर खेलने आते हैं और अपने ही देश के खिलाड़ियों के विरुद्ध खेलते हैं। आईपीएल में जिस प्रकार का मुकाम हासिल किया है, शायद ही किसी और देश के लीग मैच ने इतना मुकाम हासिल किया हो। आईपीएल को लेकर कई प्रकार की भविष्यवाणी एवं प्रतिक्रियाएं भी आती रहती हैं। इसी बीच ज्योतिषियों ने भी आईपीएल को लेकर एक बड़ी भविष्यवाणी की है, जिसके तहत वो बताते हैं कि आईपीएल का फाइनल इन दो टीमों के बीच खेला जाएगा। लेकिन हैरानी तो तब हुई जब उन्होंने फाइनल मैच की विजेता टीम का नाम बताया। तो आइए आपको बताते हैं कि आखिर क्या कहती है ज्योतिष इस बार के आईपीएल दो हज़ार अठारह के बारे में। आईपीएल का हर सीजन किसी न किसी वजह से चर्चा में जरूर रहता है। इसमें क्रिकेट के अलावा भी कई तरह की बातें सामने आती हैं, जिससे आईपीएल हमेशा ही चर्चा में बना रहता है। आईपीएल में एक से बढ़कर एक मैच आते हैं और सांस रोक देने वाले मैच भी सामने आते हैं तथा हर सीजन में बहुत ही आक्रामक मैच भी देखने को मिलते हैं। जब से आईपीएल की शुरुआत हुई है तब से लेकर आज तक इस क्रिकेट में बहुत सारे बदलाव हो चुके हैं, जो कि खिलाड़ी सबसे पहले एक दूसरे के विरुद्ध खेला करते थे, आज वो एक ही टीम के लिए खेलते हैं। साथ ही हर साल नीलामी भी होती है, जिससे खिलाड़ियों का बदलाव होता रहता है और एक टीम से दूसरी टीम में आते जाते रहते हैं। आपको बता दें कि आईपीएल दो हज़ार अठारह सात अप्रैल से शुरू हुआ था और आज हम आपको इससे ही जुड़ी कुछ अहम बातें को या फिर ज्योतिषाचार्य ने जो बताया है उसको बताने जा रहे हैं। आईपीएल को लेकर कई क्रिकेट विशेषज्ञ अपनी राय या फिर भविष्यवाणी करते रहते हैं, लेकिन इस बार ज्योतिषों ने आईपीएल को लेकर भविष्यवाणी किया है। वैसे तो ये कहना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कि कौन सी टीम फाइनल तक जाएगी, क्योंकि क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है और इसमें किसी भी समय कोई भी बदलाव हो सकता है। लेकिन ज्योतिषियों के अनुसार माना जाए तो उनका कहना है कि जितनी भी अच्छी टीम है वो बाहर होती चली जा रही है। ऐसे में आईपीएल की हमेशा से खतरनाक रही टीम चेन्नई सुपर किंग्स और हैदराबाद सनराइजर्स के बीच आईपीएल ग्यारह का फाइनल मैच खेला जाएगा, जिसमें चेन्नई सुपर किंग्स टीम विजेता होगी। अब आईपीएल का फाइनल का इंतजार करते हैं और देखते हैं कि ज्योतिष के अनुसार बताई गई टीमें फाइनल मैच खेलती हैं या फिर नहीं। लेकिन हम इस बात की सत्यता नहीं रखते हैं, क्योंकि क्रिकेट में किसी भी समय कोई भी बड़ा उलटफेर हो सकता है। बहरहाल जो भी टीम सबसे ज़्यादा अच्छा खेलेगी वो जरूर फाइनल में जाएगी और मैच भी जीतेगी। next nine spiritual की रिपोर्ट।